सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो samsung M21 के लिए फाइनली सैमसंग ने Android 12 based one UI 4.1 का अपडेट रोल आउट कर दिया है, लेकिन अपडेट के बाद हमें जो extra dim का फीचर है वो देखने को नहीं मिला है नोटिफिकेशन पैनल में। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें extra dim का toggle देखने को नहीं मिला है। इसके अलावा सेटिंग्स में भी हमें extra dim का ऑप्शन देखने को नहीं मिला है। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से extra dim feature को इनेबल कर सकते हैं samsung M21 में one UI 4.1 update आने के बाद। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 120 लाइक, 120 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech dost piyush। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो प्ले स्टोर से आपको शॉर्टकट मेकर एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, उसके बाद इसे ओपन करना है, एक्टिविटीज़ पे क्लिक करना है और यहाँ पर सर्च करना है extra dim. तो यहाँ पर हमें ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हमें क्रिएट शॉर्टकट पे क्लिक करना है, ऐड पे क्लिक करना है और यहाँ पर जो extra dim का शॉर्टकट है वो क्रिएट हो चुका है, इस पर क्लिक करना है। तो अब आप extra dim feature को यूज कर सकते हैं। यहाँ से आपको इसे ऑन कर देना है और ये ऑन हो चुका है। इसके अलावा आप यहाँ से इसकी इंटेंसिटी को एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं, तो यहाँ से आप जब ब्राइटनेस को लो कर दीजिएगा तो इस फीचर की मदद से और भी आप ज़्यादा ब्राइटनेस लो कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें तो हमें एक नया ऑप्शन देखने को मिल जाता है extra dim शॉर्टकट, तो इसको आपको इनेबल कर देना है तो हमें extra dim का शॉर्टकट देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा आप इस तरह से इसे मूव भी कर सकते हैं और यहाँ पर आप इसे हाइड भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अब आप कुछ इस तरह से जो extra dim feature है उसे यूज कर सकते हैं। यहाँ से आप शॉर्टकट पे क्लिक कीजिएगा और जो extra dim है उसे आप शॉर्टकट से यूज कर सकते हैं। इसके अलावा हमें एक और शॉर्टकट देखने को मिल जाता है, तो इसके लिए आपको सेटिंग्स में चले जाना है, उसके बाद एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करना है, एडवांस्ड सेटिंग्स में, और यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी बटन, और यहाँ पर सबसे पहले तो यहाँ से आप ट्रांसपेरेंसी को आप लो कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें तो हमें नेविगेशन बार में भी जो ऑप्शन है वो देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप चाहें तो यहाँ से नेविगेशन बार में भी extra dim ऑप्शन का जो शॉर्टकट है उसे आप रख सकते हैं और यूज कर सकते हैं। तो ये भी फीचर है। इसके अलावा अगर आप फ्लोटिंग ओवर अदर ऐप्स रखते हैं तो ट्रांसपेरेंसी को लो रखिएगा। तो इस तरह से आप extra dim फीचर को इनेबल कर सकते हैं M21 में Android 12 update आने के बाद। तो यही था आज के इस वीडियो में, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो कर दीजिएगा लाइक, चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।